स्वागत है आपका Cine Speaks में और मैं हूँ दिव्यांशी। kathaaankahee में कथा Viyaan के घर जाती है और उससे उसे अकेला छोड़ने की विनती करती है। वह उससे कहती है कि वह उसकी जिंदगी से दूर रहे क्योंकि Aarav वापस आ गया है और वह उसे Viyaan से नहीं मिलने दे सकती क्योंकि पिछली बार उसकी स्थिति बहुत खराब हो गई थी और उसे चोट लगी थी। वह आंसुओं के माध्यम से कहती है कि वह नहीं चाहती कि Aarav दोबारा उस दर्द से गुजरे क्योंकि उसे बेहतर होने में बहुत मुश्किल हुई है। घटना के बाद कथा Viyaan को Aarav के गुस्से की समस्याओं के बारे में बताती है, जिससे Viyaan भी रोने लगता है। उसका कहना है कि अगर कथा उसे एक मौका दे तो वह Aarav को फिर से उससे प्यार करने पर मजबूर कर देगा और उसका पिता बन जाएगा। कथा उससे कहती है कि उसे दुख है, लेकिन वह Aarav को उससे मिलने नहीं दे सकती क्योंकि वो जानती है कि उसके बेटे के साथ क्या होगा। Viyaan उससे कहता है कि वह किसी दिन उससे मिलेगा और कथा को दिखाएगा कि वो गलत है। kathaaankahee के आने वाले एपिसोड में सभी ने राघव के घर पर दोस्तों और परिवार के साथ दिवाली मनाई। Viyaan वहां आता है और Aarav को प्यार और आंखों में आंसू से देखता है, जबकि वह आतिशबाजी के साथ खेल रहा होता है। जब धुआं साफ होगा तो Aarav ने Viyaan को देखा और उसकी आंखें सचमुच बड़ी हो गई। जब Viyaan उसे गले लगाने की कोशिश करता है तो Aarav उसे दूर धकेल देता है और दूर रहने के लिए कहता है। वह उसे यह कहकर शांत होने की कोशिश कराता है कि सब कुछ ठीक है और उसके पिता अब उसके साथ यहाँ है। Aarav चिल्लाता है कि Viyaan उसका पिता नहीं है और न ही कभी होगा। फिर वो गुस्सा हो जाता है, अपना बल्ला पकड़ता है और उसे बेंच पर मारता है। कथा उसे शांत कराने की कोशिश करती है, लेकिन राघव उसे जल्द से पकड़ लेता है और अंदर ले जाता है, जबकि कथा Viyaan को देखती है जो कुचला हुआ और टूटा हुआ महसूस कर रहा है। वह उससे आंखें नहीं मिला पाता है और बस उदासी में खो जाता है। क्या राघव यह पता लगा पाएगा कि Aarav Viyaan को लेकर इतना परेशान क्यों है? Viyaan कथा के लिए लड़ेगा या उसे छोड़ देगा? यह देखना दिलचस्प होगा।